तुम्हें सिर्फ अप्रोच देखनी है कि तुम्हारी अप्रोच जो है वो ठीक डायरेक्शन में जा रही थी नहीं जा रही थी, क्योंकि अगर हम आंसर का वेट करेंगे तो हमें बहुत समय लग जाएगा, ठीक है, तो वो हम नहीं करेंगे। तो let's see कि तुम्हारी क्या अप्रोच थी, है ना, और वो ठीक दिशा में जा रही थी कि नहीं जा रही थी, ठीक है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा डायग्राम छोटा है रिलेटिवली, लेकिन हम देख पा रहे हैं चीजों को। तो यहाँ पर थ्री एम टू एम दे रखा है, पूछा है कि इस पॉइंट पी का जो है वो एक्सेलरेशन कितना होगा, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्टली तो निकाल नहीं पाएंगे क्योंकि पॉइंट पी मासलेस है, है ना। तो अगर तुम सोचोगे कि मैं फोर्स निकाल करके, फोर्स भी जीरो आएगा, आगे एफ आएगा, पीछे भी एफ आएगा, तो जीरो अपॉन जीरो ना। तो अगर तुम सोचोगे इससे निकाल दूं तो इससे तो नहीं निकलने वाला है, तो किससे निकालेंगे, वो पुली वाले मेथड से निकालेंगे। अगर इस पॉइंट का एक्सेलरेशन आ गया तो इसका अपने आप ही निकल करके आ जाएगा। अगर यहाँ पर एफ है तो ये यहाँ पूरी रस्सी में एफ एफ होगा। तो अगर मैं टू एम का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो टू एम के फ्री बॉडी डायग्राम में ये पुली जो है, है ना, ये पुली इसको इधर खींचेगी, कितने से खींचेगी, टू एफ से खींचेगी। तो इसका जो टू एम वाले का जो एक्सेलरेशन है वो ए टू का वैल्यू कितना आ गया, two F by two M, यानी कि वो आ गया एफ बाय एम के बराबर। तो ये हमने अपनी जेब में रख लिया, ठीक है। अगर थ्री एम वाले का मैं बनाऊंगा यहाँ पर, तो थ्री एम वाले का भी कितना निकल करके आएगा, थ्री एम वाले का आ, ये एफ यहाँ से, एफ यहाँ से और एफ यहाँ से, तो यहाँ पर भी इसका देखोगे तो थ्री एफ निकल करके आएगा। तो यहाँ पर अगर देखोगे तो ए थ्री भी कितना निकल करके आ जाएगा, three F by three M, यानी कि वो भी एफ बाई एम निकल करके आ गया। तो दोनों का एक्सेलरेशन जो है वो F by M, F by M है, तो दोनों मैं दोनों का ए मान लेता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं तुम्हें यहाँ पे थोड़ा सा डायग्राम बना करके दिखाऊं तो डायग्राम ज़्यादा लेंदी तो है नहीं, हम बना सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे है, यहाँ पर थोड़ा सा वो छोटा डायग्राम तो मैं यहाँ पर बना लेता हूँ अपना ऐसे करके, और ये कुछ ऐसे है, ठीक है। और यहाँ पर ये तुम्हारा पार्टिकल है और यहाँ पे ये दूसरा डब्बा है टू एम का, ठीक है। तो अगर तुम देखोगे तो ये थ्री एम का हो गया, ठीक है। तो इसको कैसे आंसर करेंगे, ए का वैल्यू हम जानते हैं एफ बाई एम है, ठीक है। तो मैं दूसरे कलर का पेन ले लेता हूँ, होपफुली सेलेक्ट हो जाए, हो गया। तो यहाँ पर अगर देखोगे तो इसका एक्सेलरेशन कितना हो गया, ए, इसका भी कितना है ए, तो इसका मान लिया मैंने एक्स, तो अगर एक्स मान लिया तो कैसे आंसर करूंगा, इसका ये पुली का सेंटर का एवरेज होता है दोनों का ना, तो ए is equal to इसकी डायरेक्शन में एक्स है तो एक्स माइनस में ए बाय टू, तो एक्स का वैल्यू यहां से कितना आ गया, टू ए प्लस ए, यानी कि थ्री ए आ गया, है ना। अब ये एक्स है और ये तुम जानते हो यहाँ से ए ही है, तो इसका हमें निकालना है जिसको मैंने ए पी का नाम दिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं बच्चों, हम यहाँ पर ये कह सकते हैं, अगर मैं इसको यहीं पर निकालने की कोशिश करूं तो मैं क्या बोलूंगा यहाँ पर आ, कि इसका जो एक्सेलरेशन है जो कि ए है, दोनों आर्म्स का एवरेज होगा, तो ये इधर ए की तरफ है और ये हो गया ए पी माइनस में एक्स जो कि है थ्री ए, अभी मैं एक्स लिख देता हूँ, अपॉन में टू। तो यहाँ से अगर तुम देखोगे तो ए पी का वैल्यू निकल करके आ गया है टू ए प्लस एक्स, तो यानी कि टू ए प्लस एक्स, और एक्स खुद कितना है थ्री ए, तो ए पी का वैल्यू कितना निकल करके आ गया, फाइव ए निकल करके आ गया है। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ए पी का वैल्यू हो गया फाइव ए और ए जो है वो है एफ बाई एम, तो फाइव एफ बाई एम यानी कि ऑप्शन डी हमारा जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो होपफुली तुम्हें समझ में आ गया हो, इसको नोट कर लो। नोट तो क्या करना है, चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फिर हम।